सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। हायर मैथमेटिक्स की श्रृंखला में आपका स्वागत। टॉपिक है Laplace Transformation. ये सेमेस्टर थ्री एग्जामिनेशन जो यूनिवर्सिटी का है उसका सिलेबस है, लेकिन चूंकि अब टॉपिक्स ऐसे हैं, चूंकि ग्रेजुएशन के टॉपिक हैं, तो सिंपल सी बात है they are beneficial in I I T JAM, बहुत सारे एग्जाम जितने भी होते हैं, चाहे वह यूपीएससी का हो चाहे जो भी हो, सबके लिए लाभदायक है। Laplace Transformation होता क्या है, निकलता कैसे है, क्यों होता है, इसके बारे में आज बात करेंगे। ठीक है, ये फ्रांस के एक मैथमेटिशियन एंड साइंटिस्ट, जो भी आप कहें फिजिसिस्ट थे, पियरे सिमन डी लाप्लास। नाम बढ़िया है, बड़ा सा नाम है, बड़े आदमी थे, बड़े मतलब पैसे में नहीं, बुद्धि में, जिन्हें न्यूटन ऑफ फ्रांस भी कहा जाता था। उन्होंने कहा <clears throat> जैसे टी के टर्म्स में कोई फंक्शन दिया हो, उसको किसी और के फंक्शन में चेंज करना हो तो क्या करें, तो इसको एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन में, एक फलन को दूसरे फलन में ट्रांसफॉर्म करना बोले तो चेंज करना। जैसे आपने ट्रांसफार्मर पढ़ा है ना, वो एसी डीसी एसी को वैल्यू को चेंज कर देता था, ठीक है, कम ज़्यादा कर देता था, ट्रांसफॉर्म कर देता था। तो ये एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन में ट्रांसफॉर्म कर देता है, चेंज कर देता है, इसलिए इसका नाम रखा गया ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, अब इसमें हम करते क्या है, Laplace Transformation फाइंड करने का जो प्रोसेस है, लाप्लास को ट्रांसफॉर्म करने की प्रोसेस को कहा जाता है Laplace Transformation. ट्रांसफॉर्मेशन बोले तो ट्रांसफॉर्म करने की वर्ब, और लाप्लास का ट्रांसफॉर्म करना मतलब उसे हमें चेंज करना है। ठीक है, तो सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं क्या होता है। किसी एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन में चेंज करना है, तो इसमें एक फंक्शन मान लिया टी के टर्म में लिखा होगा, और एक फंक्शन मान लिया, एक फंक्शन दिया है टी के टर्म में। ठीक है, ये आपका डिटरमाइनिंग फंक्शन है, डिटरमाइनिंग फंक्शन है जिसे डिटरमाइन करना है। ठीक है, और एक एस के टर्म में जो आएगा उसे कहेंगे आप that is called generating function, generate करना है, it is called generating function, generating function. ये ट्रांसफॉर्मेशन का पहला वीडियो है, तो सिंपल सी बात है कि इसके साथ बहुत सारी प्रॉपर्टीज होंगी, बहुत सारे इसके इन्वर्सेस होंगे, बहुत ध्यान से इसको पढ़िएगा, टफ नहीं है, लेकिन हाँ एक प्रोसीजर है तो है। देखिए लाप्लास साहब ने इसकी definition क्या दी, उन्होंने कहा कि if if F T be a real valued function, real valued function ऑफ टी, मतलब टी के टर्म में कोई भी फंक्शन दिया हुआ है। अब जैसे फंक्शन आया फट से आपको पहुंच जाना चाहिए क्लास ट्वेल्थ में, वहां पर आपको रिलेशन फंक्शन पढ़ाया गया, उससे मतलब यहाँ नहीं है, चिंता मत करिए, ऑन टू इंटू है नहीं यहाँ पर, लेकिन फंक्शन का मतलब जो फंक्शन की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। Real valued function on t, then the Laplace transformation, then Laplace transformation, Laplace ना पढ़िए, लाप्लास धीरे ही बोल सकते हो, Laplace Transformation, ट्रांसफॉर्मेशन, राइटिंग गंदी है लेकिन कंटेंट ठीक है, समझ लीजिएगा। Transformation is denoted by, denoted by, देखो एक आपका फंक्शन एफ टी दिया गया है, है ना, एफ टी आपका एक डिटरमाइनिंग फंक्शन है जिसको चेंज करना है, और करना क्या है, लाप्लास, तो एल लगा दीजिए उसके आगे, तो इसका Laplace Transformation हो गया, ठीक है। ये तो डिनोट करने का तरीका है। एंड गिवन बाय, और इसका फॉर्मूला उन्होंने दिया कैसे, उन्होंने कहा देखिए अगर टी के टर्म में कोई फंक्शन है ना एफ टी, और उसको ट्रांसफॉर्म करना है, उसका लाप्लास के तरीके से करिए, ट्रांसफॉर्म करना है, चूंकि उन्होंने किया था इसलिए लाप्लास हुआ, मैं करता तो आत्मा ट्रांसफॉर्मेशन होता, आप कहते तो राहुल ट्रांसफॉर्मेशन होता, सोनिया ट्रांसफॉर्म, जो भी आपका नाम हो। तो उन्होंने ये फॉर्मूला दिया, उन्होंने कहा ऐसा है, इस ये जो ट्रांसफॉर्म होके आएगा ना वो एस के टर्म में आएगा, तो इसको एफ एस लिखिए, कहीं कहीं पर उसको एफ बार एस लिखा जाता है, तो कंफ्यूज मत होइए, इसको इंडिकेट करने के बहुत तरीके हैं। कोई एफ पी लिखता है, पी के टर्म में लिखता है, कोई एफ बार पी लिखता है, तो उसमें कंफ्यूज ना होइएगा, हम एफ एस लिखेंगे, कहीं एफ बार एस लिखा होगा, कहीं एफ पी के टर्म में होगा, कहीं एफ बार पी होगा, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो हम एफ एस लिख रहे हैं, मतलब बता इसलिए रहे हैं कि ये भी हो सकता है। तो इसका फॉर्मूला उन्होंने दिया इंटीग्रल जीरो टू इन्फिनिटी, ये लिमिट है, e to power minus A S, चूंकि एस के टर्म में करना है, minus S T F T D T, बस हो गया। टी के टर्म में फंक्शन होगा, टी के टर्म में फंक्शन होगा, उसको इस प्रकार से इंटीग्रेट कर दोगे। सिंपल सी बात है, देखिए जब आप यहां रखोगे तो इंटीग्रल टी के रेस्पेक्ट में करोगे, जब टी की जगह लिमिट रख दोगे तो टी साहब तो गायब हो जाएंगे और आपका जो भी फंक्शन होगा वो एस के टर्म में आ जाएगा। तो ये तो हो गया Laplace Transform, किसी टी के फंक्शन को कैसे डिनोट किया जाता है। अब बहुत सारे फार्मूलेज, गलत वर्ड है लेकिन ठीक है कोई दिक्कत नहीं, बहुत सारे फार्मूले हैं, उन्हें हम Laplace Transform के हिसाब से समझेंगे, कुछ प्रूफ करेंगे, कुछ डायरेक्ट लिखेंगे, लेकिन ये आपके फंडामेंटल फार्मूले हैं, बेसिक फार्मूले कहे जाते हैं, ये आपको लर्न भी करने करने हैं और प्रोसेस भी करना है, ठीक है। ये definition है। अब हम बहुत सारे फार्मूले देखने जा रहे हैं Laplace Transform के।
देखिए पहला है अगर वन का Laplace Transform करना हो, अब आप कहेंगे वन है, अभी तो आप एफ टी बता रहे थे, क्या दिक्कत है भाई, ये टी की पावर जीरो नहीं हो सकता है भाई, ये टी की पावर जीरो भी हो सकता है, तो इसको वन को टी की पावर जीरो लिखा जा सकता है ना। इसका अगर Laplace Transform करना है तो कैसे करेंगे, देखो ध्यान से। अभी हमने क्या बताया, प्रूफ वैल्यू निकालने जा रहे हैं। अभी हमने क्या बताया, वी नो दैट, ये सब में फॉर्मूले लिखेंगे आप, है ना। Laplace Transformation of F T क्या बताया गया, जो कि एफ एस, जिसको इंडिकेशन एफ एस होता है, क्या बताया गया, zero to infinity e to power minus S T F T D T, यही तो कहा गया ना। टी की जगह यहाँ पर एफ टी फंक्शन क्या है, वन यहाँ पर है, तो आप वैल्यू रख दीजिए उठा करके। एफ टी वन है, टी वन नहीं है, एफ टी वन है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज ना होना। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जब हम लाप्लास ऑफ वन निकालेंगे तो एफ टी को वन लिख दीजिए, तो आएगा zero to infinity e to power minus S T और इंटू वन कर देंगे डी टी। अब e to power minus S T का इंटीग्रल क्या होता है, याद करिए, once upon a time when you are in the intermediate limit जो भी हो, अगर ई टू पावर एक्स का हम इंटीग्रल करते थे तो ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल ई टू पावर एक्स होता है। अगर x की जगह ए एक्स होता था तो यहाँ ए एक्स लिखते थे और ए से डिवाइड करते थे, ये इंटीग्रल का कंसेप्ट था। तो यानी कि इसका इंटीग्रल माइनस एस टी होगा और माइनस एस से डिवाइड कर देंगे और लिमिट क्या रख देंगे, जीरो से इन्फिनिटी। समझ में बात आ गई, आई गई होगी। अब देखिए माइनस वन अपान एस अलग कर दो, और ये जो माइनस एस टी है ना, चूंकि लिमिट रखनी है तो इसको one upon e to power S T कर दो और लिमिट जीरो से इन्फिनिटी लिमिट रख दो, minus one upon S. Limit का तरीका क्या होता है, पहले टी की जगह इन्फिनिटी, तो one upon e to power infinity बोले तो वन अपान इन्फिनिटी माइनस, जब रखोगे जीरो तो ई टू पावर जीरो बोले तो one, one upon infinity zero होता है तो माइनस वन आंसर आएगा, minus one multiplied by minus one upon S तो वन अपान एस। तो Laplace Transform ऑफ वन क्या होता है, वन अपान एस। कंफ्यूज मत होना, वन अपान पी भी हो सकता है। 99% तो एस के टर्म में आंसर आता है, लेकिन कहीं कहीं पर पी के टर्म में भी आए तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो ये हो गया किसी टी के फंक्शन को एस के फंक्शन में चेंज करने का लाप्लास का तरीका क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देखिए अब कहते हैं कि Laplace of T to power N निकालिए, तो फॉर्मूला होता है gamma n plus one upon S to power n plus one. Gamma आप पढ़े हैं, गामा फंक्शन आपको पढ़ाया गया है, ठीक है। अब देखिए हम निकालने जा रहे हैं Laplace of T to power N, formula रखिए और एफ टी की जगह क्या रख देंगे, टी की पावर एन, तो क्या हो जाएगा zero to infinity e to power minus S T और एफ टी हो गया T to power N D T. अब इसको इंटीग्रेट करना आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन अब थोड़ी बहुत मेरी जिम्मेदारी है इसलिए मैं भी इंटीग्रेट कर देता हूँ। देखो पहले जो ई की पावर में लिखा है ना उसको कुछ एज्यूम कर लीजिए। हमने क्या किया, लेट, ये फेयर वर्क है, एस टी को हमने मान लिया एक्स एज्यूम कर लिया, कुछ भी एज्यूम कर लीजिए।
तो इसको डिफ्रेंशिएट करो, s d t is equal to d x, तो डी टी की वैल्यू क्या आएगी, डी एक्स अपान एस। रखो वैल्यू उठा करके, e to power minus x into t की क्या रखेंगे, टी का मान यहां से निकालो, तो टी की वैल्यू यहां से क्या निकलेगी, एक्स अपान एस, तो आएगा x upon s to power n, और डी टी की वैल्यू क्या आएगी, डी एक्स अपान एस, तो डी टी को हमने लिख दिया डी एक्स अपान एस। देखो ये बेसिक जो फार्मूले हैं इंटीग्रल डिफरेंशिएशन जो इंटरमीडिएट लेवल के या जो बी एस, चूंकि ये सेमेस्टर थ्री है, ये जो हम पढ़ा रहे हैं ये सेमेस्टर थ्री है, सेमेस्टर थ्री की एक क्लासेस है, इसलिए ये तैयार होनी चाहिए ना आपको, सेमेस्टर टू तक आपको आना चाहिए। जैसे गामा फंक्शन कई जगह सेमेस्टर थ्री में ही है, इसलिए गामा फंक्शन आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अभी हम यूज़ करेंगे ना इसे, तो इंटीग्रल करने का तरीका है। अब देखो ध्यान से, इंटीग्रल, अच्छा लिमिट चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि ये जो लिमिट है वो टी की लिमिट है। जब आप टी को रखोगे जीरो तो एक्स जीरो आएगा, तो इसकी लोअर लिमिट जीरो। जब टी को रखोगे इन्फिनिटी तो एस इंटू इन्फिनिटी इन्फिनिटी आएगा, तो लिमिट तो वही रहेगी जीरो से इन्फिनिटी। अब देखिए e to power minus x into x to power n, और जो एस है ना उसको बाहर ले आओ, वन अपान एस की पावर एन ये है और वन ये है, तो एन प्लस वन बाहर हो गया, ठीक है। तो अब आ गया वन अपान एस की power n plus one into क्या होगा, आप कहेंगे गामा एन प्लस वन। वैसे वही प्रूव करना है तो अपने आप आएगा जी नहीं, समझ लीजिए आपने गामा फंक्शन पढ़ा है कि जीरो से infinity e to power minus x, x की power n minus one d x अगर लिखा हो तो इसको गामा एन कहते हैं। एक्स की पावर एन माइनस वन होना चाहिए, यहाँ माइनस वन नहीं है ना, तो हम कंपेयर कैसे करें, तो हम करेंगे प्लस वन कर दें और माइनस वन कर दें डी एक्स। अब मैं अगर इससे कंपेयर करूं तो एन की जगह क्या लिखा है, एन प्लस वन लिखा है, इसलिए इसकी वैल्यू आएगी गामा एन प्लस वन। तो ये आ गया आपका gamma n plus one upon S की पावर एन प्लस वन। ये ध्यान रखिएगा, अगर एन नेचुरल नंबर है तो गामा एन प्लस वन की वैल्यू आपने पढ़ी थी एन गामा एन, ये तो होता ही है, और नेचुरल नंबर के केस में ये फैक्टोरियल एन आ जाएगा, ठीक है। अगर जीरो भी है तब भी फैक्टोरियल में लिखा जाएगा, मतलब निगेटिव नहीं होना चाहिए, ये नेचुरल नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका सेकेंड फार्मूला है, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। अगर कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं और इसको मैं दोबारा एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट फार्मूला देखिए, अब जरा इसमें एक चीज़ और देख लीजिएगा, कभी-कभी लाप्लास ऑफ टी आ जाता है डायरेक्ट, है ना। तो यानी कि आप अभी टी टू पावर एन पढ़े हैं ना, टी टू पावर एन आपने क्या पढ़ा है, gamma n plus one upon n, क्या लिख रहा हूँ, एस की पावर एन प्लस वन। तो ये टी की पावर एन अगर देखा जाए तो एन यहाँ जीरो हो गया, यानी ये आपका गामा वन अपान एस की पावर वन, तो वन अपान एस डायरेक्ट लिख सकते हैं ना। तो गामा टी की पावर, ये क्या लिख रहा हूँ भाई, अरे सॉरी सॉरी सॉरी, टी की पावर वन, तो यानी टी की power one plus one, gamma two, और गामा टू होता है फैक्टोरियल वन अपान एस, तो ये डायरेक्ट वन अपान एस, और एन को वन रखेंगे एस स्क्वायर आएगा, सॉरी गलत हो गया, वो गलती जीरो लिख गया, यहाँ वन होगा ना, तो यहाँ वन प्लस वन आएगा तो एस स्क्वायर आएगा। तो ये one upon S square direct लिख सकते हैं। प्रूफ आएगा तो इसी मेथड से प्रूफ करेंगे जैसे कि टी पावर एन किया था, ठीक है। जैसे आपको निकालना है Laplace of L L of e to power A T, इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। लिखिए L of e to power A T, ये एफ टी है ना, तो इसको हम निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या होगा, जीरो से infinity e to power minus S T into e to power A T D T. देखो इंटीग्रल आना चाहिए आपको, इंटीग्रल डिफ्रेंशिएशन जो बेसिक इंटरमीडिएट लेवल में है वो आना चाहिए। जीरो से इन्फिनिटी, देखो ये बेस इक्वल है ना, तो पावर ऐड हो जाएंगी, minus S T plus A T हो जाएगा, तो e to power minus S T plus A T D T. इसको थोड़ा सा अमेंड करो, इसको लिखेंगे e to power T common ले लो, ए माइनस एस आएगा डी टी। अभी हम बता चुके थे कि ई टू पावर टी का integral e to power T होता है, लेकिन अगर टी के साथ कोई मल्टीप्लाई में है तो उसको अपान में लिख सकते हैं। तो वन अपान, अब देखो यहाँ गलती हम कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं तो उस गलती को सुधार नहीं, अभी गलती कर रहे हैं गलती करने दीजिए हमको। तो ये आएगा एस ए माइनस एस इधर आ जाएगा और e to power A minus S into T और लिमिट जीरो से इन्फिनिटी हो जाएगा। अब एक लफड़ा देखिए, बड़ा प्यारा सा लफड़ा। अगर मैं टी को इन्फिनिटी यहाँ रखता हूँ तो ई की पावर इन्फिनिटी हो जाएगा, पूरा रिजल्ट इन्फिनिटी आ जाएगा। तो हमने इंटरमीडिएट पढ़ा पढ़ा है कि जब इनफाइनाइट लिमिट आती है तो हम वन अपान इनफाइनाइट कर देते हैं, वन अपान इनफाइनाइट जीरो हो जाता है। तो वन अपान तब होगा जब माइनस कर दिया जाएगा। तो हम करेंगे क्या इसमें, देखिए one upon A minus S, हम इसको अपान में ले आएंगे। तो जब अपान में इसको लेके आओगे ज़बरदस्ती तो साइन चेंज हो जाएंगे ना, तो ये हो जाएगा e to power S minus A into T हो जाएगा, और लिमिट है जीरो से इन्फिनिटी। हमने पहले जानबूझ के नहीं किया था ना कि हमको मालूम तो हो कि लफड़ा क्या है। अब लिमिट रखो उठा करके, तो one upon A minus S, जब रखोगे टी को इन्फिनिटी तो वन अपान इनफाइनाइट माइनस, जब रखोगे जीरो तो वन आएगा। जब यहाँ जीरो रखोगे तो ई टू पावर जीरो हो जाएगा ना, और किसी की पावर जीरो क्या होता है, वन। तो ये तो हो गया जीरो, ये माइनस आ गया, तो minus one upon A minus S या one upon S minus A. बहुत ध्यान से समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। Laplace of e to power A T को one upon S minus A होता है, ये ध्यान रखिएगा। जब लाप्लास इनवर्स बताया जाएगा तो पूरे फार्मूले उल्टे हो जाएंगे। अगर ई टू पावर ए टी का Laplace one upon S minus A, तो one upon S minus A का इनवर्स लाप्लास जो है ई टू पावर ए टी होगा, इसलिए पूरे फॉर्मूले याद होने चाहिए। देखिए अगर आपको Laplace of cos A T या साइन ए टी निकालना है तो एक सिंपल तो रूल है कि आप लाप्लास के फार्मूले में इसको <clears throat> रख दीजिए। एक मिनट जरा पानी पी लें।
आप लाप्लास के ट्रांसफॉर्म में लिख दीजिए इंटीग्रल में और लगा दीजिए प्रोडक्ट रूल और लंबा सा इंटीग्रल कर दीजिए, ठीक। लेकिन आप लंबे हो गए हैं इसलिए हम वो वाला रूल नहीं बताएंगे यहाँ पर, ठीक है, छोटे वाला रूल बताते हैं, सुनिए ध्यान से। एक आइलर्स एक्सपोनेंशियल फंक्शन था, ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ाया गया है, ठीक है, पढ़ाया गया है तो पढ़ाया गया है। उसमें था कि अगर e to power i theta है तो इसको लिखेंगे cos theta plus i sine theta, ये कॉम्प्लेक्स में था, ठीक। बस इसी कंसेप्ट को यूज करके हम लाप्लास निकालने जा रहे हैं, बहुत आसान है इसलिए हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। और e to power a x का भी हम निकाल चुके हैं, ए टी का, e to power a t का हमने क्या निकाला था, one upon s minus a, ठीक है। अब देखिए इसको हम निकालने जा रहे हैं, सॉल्व करने जा रहे हैं, सोल्यूशन निकालने जा रहे हैं, सावधान। अगर आप Laplace of, Laplace of e to power I A T कर दें, हम आई ए टी, आई करना पड़ेगा क्योंकि हमको अभी आई का इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। आई को आप जानते हैं, आई ये आपका एक कॉम्प्लेक्स नंबर में आपको पढ़ाया गया होगा आयोटा, तो कुछ लोग आयोटा ही बोलते हैं, ठीक है। आई ए टी कर दें तो फॉर्मूले के हिसाब से क्या होगा, one upon s minus I A. भाई टी के साथ वहाँ ए आ रहा था ना, अभी थोड़ी देर पहले आपने क्या पढ़ा, Laplace of e to power A t आपने क्या पढ़ा, one upon s minus a, और यहाँ पर एक टी के साथ क्या आ रहा है, आई ए, तो यहाँ पर आई ए हो जाएगा, ठीक। अब जैसा कि आप जानते हैं कॉम्प्लेक्स में कि अपान वाला जो आई है ना उसको आपको हटाना पड़ता है, तो आप क्या करेंगे, नीचे वाले कंजुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, एस प्लस आई ए से नीचे और एस प्लस आई ए से ऊपर, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। ऊपर आएगा एस प्लस आई ए और नीचे a minus b a plus b, a square minus b square, तो ये हो जाएगा s square minus I square a square. अच्छा इधर चलते हैं, इधर बाद में चलेंगे। ये है एस प्लस आई ए, इधर क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर की वैल्यू क्या बताई गई थी, माइनस वन, तो ये हो जाएगा s square plus a square. इसको अलग अलग कर दो, एस के अपान में इसको अलग कर दो, s square plus a square plus I के साथ अलग कर दो, s square plus a square. अब यहाँ पे आओ, L e to power I t को भी हमने क्या बताया, e to power I A t को हमने क्या बताया, हमने कहा इसको cos A t plus I sine A t ले सकते हैं, बता चुके हैं। अब इस लाप्लास का ब्रैकेट खोल दो, ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा, बस ई टू पावर आई वाला आपको कंसेप्ट आना चाहिए। ये ज़्यादा आसान है और जो प्रोडक्ट रूल वाला ज़्यादा टफ है, इसलिए उसको हमने नहीं बताया। ब्रैकेट खोलो तो आएगा L of cos A t plus L of sine A t, यहाँ आई भी आएगा, यहाँ I is equal to s upon s square plus a square plus I a upon s square plus a square. और कॉम्प्लेक्स नंबर समित संख्या आपने इंटर पढ़ी होगी, वहाँ जब ये इस प्रकार का फॉर्मेट होता था तो हम रियल इमेजरी पार्ट इक्वेट करते थे, इक्वेटिंग Equating real and imaginary parts, parts की बात कर रहा हूं, तो रियल पार्ट यहां पर क्या है, एल ऑफ कॉस ए टी, तो कॉस ए टी का क्या होता है, यह है आपका real part, S upon S square plus A square, और आई के साथ यहाँ पर क्या है, L of sine A T. और कृपया यही मेथड लगाइएगा, अगर आपने प्रोडक्ट रूल लगा दिया तो बहुत लेंदी होगा और गलती होने के चांसेस हैं। A upon S square plus A square, जब हम वीडियो बना रहे थे तो हम वही वाला फॉर्मूला अप्लाई किए और गलती से एक जगह मल्टीप्लाई करने में गलती हो गई, तो अब हमने कहा अब गलती हो रही है, अब काट दो, साधारण तरीका बताओ। तो ये आपका लाप्लास ऑफ कॉस ए टी आ गया, लाप्लास ऑफ साइन ए टी आ गया ना। ये फॉर्मूले सब याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए अगला है Laplace of sine hyperbolic A T. आपने हाइपरबोलिक फंक्शन पढ़ा होगा, साइन हाइपरबोलिक एक्स का फॉर्मूला पढ़ा है आपने, e to power x minus e to power minus x by two होता है, minus e to power minus x by two होता है। ये अप्लाई कर दीजिए तो देखिए साइन हाइपरबोलिक को क्या लिख सकते हैं, एल, इसको क्या लिख सकते हैं, एच के साथ ए टी आ रहा है ना, तो आएगा e to power A T minus e to power minus A T upon two. समझ में आई बात, आई गई होगी। अब देखो इसको जब ब्रैकेट खोलोगे तो वन बाई टू बाहर हो गया, L of e to power A T अलग हो गया और माइनस वन बाई टू बाहर है, L of e to power minus A T अलग हो गया। अभी हम ई टू पावर ए टी का लाप्लास बताए हैं, ई टू पावर ए टी का क्या था, one upon S minus A, ठीक है, वन अपान ए टी का, तो इसका हो जाएगा वन बाई टू बाहर कर दो, इसका one upon S minus A हो जाएगा और माइनस इसका वन अपान एस माइनस, और चूंकि ए ऑलरेडी यहाँ पर माइनस में है तो ये प्लस ए हो जाएगा, तो यानी वन अपान टू एलसीएम लोगे तो आएगा S plus A minus S plus A upon, ये मल्टीप्लाई करोगे तो S square minus A square होगा, ये एस एस कट जाएगा तो ये टू ए आएगा, टू से टू कट जाएगा तो A upon S square minus A square. Confuse मत होइएगा, ये Laplace of sine hyperbolic A T होता है, sine hyperbolic A T, A upon S square minus A square, ठीक है, हाइपरबोलिक में। अब कॉज में देखते हैं, कॉज में इसी में अमेंडमेंट मैं करता हूँ, कॉज हाइपरबोलिक ए टी निकालने जा रहे हैं। Next L of cos hyperbolic A T, cos hyperbolic x का फॉर्मूला होता है e to power x plus e to power minus x होता है, यहाँ प्लस लग जाता है, कॉज में यहाँ पर प्लस लग जाता है, ठीक है, तो यानी यहाँ पर प्लस लग जाएगा, यहाँ पर प्लस लग जाएगा, यहाँ पर प्लस लग जाएगा। जब यहाँ प्लस लगाओगे क्या होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका जो साइन होगा ना वो प्लस एस माइनस ए हो जाएगा, तो आपका कटेगा क्या, ए और ए कटेगा ना, तो यहाँ पर टू एस आ जाएगा तो यहाँ एस आ जाएगा। तो कॉज हाइपरबोलिक ए टी का जो लाप्लास होता है, कॉज हाइपरबोलिक ए टी का होता है, वो S upon S square minus A square होता है, ठीक है। तो ये कुछ फार्मूले हैं। अगर और कोई टेक्निकल फार्मूला आ गया, वैसे आपके ग्रेजुएशन लेवल पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि एमएससी में भी ये है, पोस्ट ग्रेजुएट में भी ये है, तो अगर आ जाता है कुछ नहीं है, इंटीग्रेशन में आपको वहाँ वैल्यू रख देना है और आप इंटीग्रेट कर लोगे, ठीक है। तो इस प्रकार से लाप्लास हमने बताया। आप नेक्स्ट में आपको प्रॉपर्टीज बतानी बताई जाएंगी, लेकिन ये आपको कंसेप्ट आना चाहिए, ये बेसिक फार्मूले हैं, याद करना पड़ेगा, ठीक है। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगे कि ये कुछ आपके लिए हेल्पफुल है, राइटिंग थोड़ा गंदी है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ना लगे तो नमस्कार।